Welcome back to our YouTube channel story telling with Bani and Poojan और आज हम आपके लिए Gehraiyaan नाम की एक फिल्म की कहानी और उसका रिव्यू लेकर आए हैं। ये फिल्म 11 फरवरी 2022 को रिलीज़ हुई है। इस फिल्म को आईएमडीबी पे 6.7 रेटिंग मिले हैं आउट ऑफ 10 और इसे 52% लोगों ने लाइक किया है। कहानी की शुरुआत अलीशा नाम की एक लड़की से होती है जिसका किरदार Deepika Padukone ने निभाया है। अलीशा एक योगा ट्रेनर है और वो योगा के लिए अपनी एक ऐप लॉन्च कर रही है। जब वो इन्वेस्टर्स को उस ऐप का डेमो देती है तो ऐप में एक ग्लिच आ जाता है जिसकी वजह से उसके इन्वेस्टर्स वहां से चले जाते हैं। इस कहानी में अलीशा के कजिन का नाम टिया है जिसका किरदार Ananya Pandey ने निभाया है। अलीशा के मुकाबले टिया की ज़िंदगी ज़्यादा स्टेबल है क्योंकि वो फाइनेंशियली ज़्यादा इंडिपेंडेंट है। अलीशा जहां आज भी फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है, वहीं दूसरी तरफ टिया काफ़ी अमीर है। अलीशा वैसे तो टिया को बहुत ज़्यादा प्यार करती है, लेकिन फिर भी वो उससे मिलना इग्नोर करती है ताकि उसे इस बारे में बुरा फील ना हो। मुंबई में ही टिया के पिता का एक बीच हाउस है और टिया अलीशा के साथ वहां पर जाना चाहती है। इस कहानी में जैन और करण नाम के दो किरदार हैं। करण अलीशा का बॉयफ्रेंड है जो कि टिया का कॉलेज फ्रेंड था, तो वहीं दूसरी तरफ जैन टिया का बॉयफ्रेंड है जो कि दो साल से उसके साथ रिलेशनशिप में है। वो चारों जैसे ही मिलते हैं एक दूसरे से बात करना शुरू करते हैं कि तभी टिया अलीशा से उसके पिता के बारे में पूछती है। अलीशा जो कि पहले काफ़ी मज़े कर रही थी वो अचानक से अपने पिता की बात सुनकर चुप हो जाती है। अलीशा कुछ बहाना बनाकर किचन की तरफ चली जाती है जहां उसकी मुलाकात जैन से होती है। जब अलीशा और जैन एक दूसरे से बात करते हैं तो अलीशा को ये पता चलता है कि जैन और टिया की मुलाकात इसलिए हुई थी क्योंकि वो उसके पापा का असिस्टेंट था। अलीशा अपने बारे में जैन को बताते हुए कहती है कि उसके और टिया के पापा बिजनेस पार्टनर्स हुआ करते थे, लेकिन उन दोनों के बीच पता नहीं क्या हुआ और फिर अलीशा के पिता वापस मुंबई आ गए। उसके बाद अलीशा के पिता नासिक में रहने लगे और उन्होंने अपना एक चीज़ फार्म खोल लिया, लेकिन वो कभी भी वापस नहीं गए। अलीशा को जब अपनी फैमिली पिक्चर उस बीच हाउस में मिलती है तो वो अपने पिता की फ़ोटो को क्रॉप कर देती है, जिससे हमें ये अंदाज़ा लग जाता है कि वो अपने पिता को कुछ खास पसंद नहीं करती। जैन और टिया जल्द ही शादी करने वाले हैं, लेकिन हम धीरे धीरे कहानी में देखते हैं कि जैन का झुकाव अलीशा की तरफ ज़्यादा है और वो टिया से शादी करने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। एक रोज़ अलीशा जब सुबह सुबह बीच पर योगा कर रही थी तभी उसकी मुलाकात जैन से होती है। जैन उससे सेलिंग के लिए पूछता है और वो दोनों ही अकेले यॉट पर चले जाते हैं। जैन यहाँ पर अपने एक रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट के लिए है और ये यॉट उन्होंने किराए पर लिया है। वो दोनों साथ में जैन का रियल एस्टेट का प्रोजेक्ट देखने जाते हैं, जहां जैन उसे बताता है कि वो खुद एक मिडिल क्लास फैमिली से है। करण पेशे से एक राइटर है, लेकिन फिर भी वो अलीशा को अपना लिखा हुआ कुछ भी पढ़ने नहीं देता। अलीशा को ये देखकर काफ़ी ज़्यादा अजीब तो लगता है, लेकिन वो चुपचाप सब कुछ देखती रहती है। जहां करण और अलीशा के बीच में दूरियां बढ़ती जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ जैन और अलीशा के बीच में नज़दीकियां आने लगी थी। जैन अब उसे सोशल मीडिया पर फॉलो करने लगता है और वो दोनों चैट में आपस में बात करने लगते हैं। अचानक से एक रोज़ जैन की मसल पुल हो जाती है, जिसके लिए टिया उसे अलीशा के पास भेजती है।
अगली रोज जैन टिया के स्टूडियो में चला जाता है। योगा करते करते वो उसे बताता है कि वो बेसिकली जयपुर से है। छह साल की उम्र में ही उसके माता पिता ने उसे बोर्डिंग स्कूल भेज दिया था। उसके बाद उसने वहीं से ग्रेजुएशन की और उसके बाद वो यूएस चला गया। अलीशा उसे बताती है कि वो मुंबई में ही पली बड़ी है, लेकिन बिजनेस खत्म करने के बाद उसके पिता नासिक शिफ्ट हो गए। वो हर रोज़ ये देखती थी कि उसकी माँ नासिक में नहीं रहना चाहती, लेकिन फिर भी उसके पिता ज़बरदस्ती उसे वहीं रखते थे। वो जैसे ही जैन की आंखों में अपने लिए कुछ देखती है, वो उससे कहती है कि वो अपनी माँ की तरह नहीं बनना चाहती। थोड़ी देर सोचने के बाद वो दोनों किस करने लगते हैं कि तभी अलीशा के स्टूडेंट्स वहां पर आ जाते हैं। अलीशा जैसे ही घर जाती है, करण उसे बताता है कि टिया वापस कुछ दिनों के लिए एलए जा रही है। करण अलीशा को बताए बिना ही टिया और जैन को अपने घर बुला लेता है और क्योंकि अलीशा को उससे ज़्यादा मिलना पसंद नहीं, इसीलिए वो उससे नाराज़ हो जाती है। अलीशा किचन में कुछ काम कर रही है, इसीलिए जैन उससे बात करने जाता है, लेकिन वो जल्दबाजी में बाहर निकलने लगती है और जैन के हाथ में दरवाजे से चोट लग जाती है। टिया की एलए की फ्लाइट थी और जैन अब ड्राइव नहीं कर सकता था, इसीलिए वो करण से कहता है कि वो टिया को एयरपोर्ट तक छोड़ दे। टिया इस बात के लिए मान जाती है और वो जाते जाते करण से कहती है कि उसकी बुक के जो ड्राफ्ट उसने उसे भेजे थे, उसने ईमेल पर अपनी ओपिनियन भेजी है। अलीशा जैसे ही ये सुनती है, उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, क्योंकि टिया वो पहली इंसान थी जिसने उसकी बुक पढ़ी थी और अलीशा जब उससे इस बात के लिए कहती थी तो वो अक्सर मना कर दिया करता था। जैन और टिया के बाहर जाते ही वो दोनों झगड़ा करने लगते हैं और करण उस पर इस बात के लिए भड़क जाता है कि वो बस एक ऑब्जेक्टिव ओपिनियन चाहता था। करण जैसे ही टिया को लेकर एयरपोर्ट के लिए निकलता है, जैन वापस अलीशा के पास आ जाता है। इसके बाद वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं और आने वाले दस दिनों के लिए दोनों एक साथ रहते हैं। टिया दस दिनों के लिए एलए में थी तो वहीं दूसरी तरफ करण भी दस दिनों के लिए कहीं गया हुआ था। ये वो वक्त था जब दोनों को लगता है कि वो पूरी तरह से आज़ाद हैं। दोनों जब एक दूसरे के साथ थे तो वो अपने बारे में एक दूसरे को काफ़ी बातें बताते हैं। जैन अलीशा को कहता है कि उसके माता पिता एक अब्यूजिव रिलेशनशिप में थे। उसके पिता अक्सर उसकी माँ को मारा करते थे और वो ऐसा होते हुए बस देखता रहता था। एक रोज़ जब उसके पिता ने उसकी माँ को बहुत बुरी तरह से मारा तो उसने पुलिस वालों को बुला लिया, लेकिन पुलिस ने जब उसकी माँ से बातचीत की तो उसकी माँ ने पुलिस वालों को ये कहकर वापस भेज दिया कि वो सीढ़ियों से गिर गई थी। उसके पिता ने उसके बाद उससे मारा, जिसके बाद उसने घर छोड़ दिया और उसे सबसे बड़ा दुख इस बात का था कि उसकी माँ बचना ही नहीं चाहती थी। टिया अब एलए से वापस आ जाती है और वो जैन से कहती है कि करण अलीशा के बर्थडे के लिए बीच हाउस पर एक पार्टी दे रहा है। जैन और टिया भले ही साथ में रहते हैं, लेकिन टिया को ये लगने लगता है कि वो उससे दूर जाता जा रहा है। जैन भी उस वक्त पार्टी में ही है और तभी उसे एक कॉल आती है। उसे ये पता चलता है कि जिस डील को वो बहुत वक्त से क्रैक करने की कोशिश कर रहा है, वो डील क्रैक हो चुकी है। जैन जब कॉल पे था तो टिया करण को बताती है कि उस बिजनेस में उसके पिता ने भी इन्वेस्ट किया है। उसके पिता सबसे बड़े इन्वेस्टर्स में से एक हैं, इसीलिए वो स्लीपिंग पार्टनर जैसी है। जैन जिस वक्त कॉल पे था उसी वक्त करण अलीशा को शादी के लिए प्रपोज करता है और अलीशा बिना कुछ सोचे हाँ कह देती है।
जैन इस बात से बिल्कुल खुश नहीं है और क्योंकि अलीशा के बिजनेस में जैन ने इन्वेस्ट किया था, इसीलिए वो उसकी इन्वेस्टमेंट वापस भेज देती है। अलीशा और करण छः साल से रिलेशनशिप में थे और इसीलिए वो नहीं चाहती थी कि वो करण को बिल्कुल भी दुख पहुंचाए। करण का बिहेवियर आज भी बिल्कुल वैसा ही है और वो अलीशा को अब भी इग्नोर करता रहता है। अलीशा और करण साथ में एक घर देख रहे हैं और ब्रोकर को बिजली के पुराने बिल चाहिए। जब वो करण से इस बारे में पूछती है तो करण उसे कहता है कि वो ईमेल में से वो बिल ले सकती है। अलीशा जैसे ही ईमेल्स देखने के लिए करण का फ़ोन उठाती है, वो देखती है कि पब्लिशर की तरफ से उसे एक ईमेल आई है। पब्लिशर ने प्रपोज करने से तीन दिन पहले ही उसकी बुक रिजेक्ट कर दी थी। अलीशा इस बारे में करण से सवाल करती है और करण उस पर गुस्सा करने लगता है। अलीशा उसे कहती है कि इस घर को संभालने के लिए बस वही मेहनत कर रही है और करण घर के बिल देना तो दूर, लेकिन उससे बातें भी शेयर नहीं करता। करण गुस्से में आकर अलीशा से कहता है कि अगर तुम थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लोगी तो तुम मर नहीं जाओगी। इतना सुनने के बाद ही अलीशा एक गहरी सोच में चली जाती है। कहानी में आगे हमें पता चलता है कि अलीशा करण को छोड़ देती है और अलग शिफ्ट हो जाती है। इसके बाद वो अपने पिता से मिलने के लिए नासिक जाती है, जहां हमें पता चलता है कि उसकी मां ने फांसी लगाकर आत्महत्या की थी। बचपन से अब तक उसे यही लगता था कि उसकी मां की मौत उसके पिता की वजह से हुई है और वो पूरी जिंदगी उसके बाद शराब में ही डूबे रहे। अलीशा क्योंकि अचानक से ही वहां से गायब हो गई है, इसलिए सब लोगों को उसकी फिक्र हो रही है। जैन उसे बार बार कॉल और मैसेजेस करता है, लेकिन वो उसकी एक भी कॉल का जवाब नहीं देती। जैन अलीशा को पसंद करता था, लेकिन वो टिया को छोड़ नहीं सकता था क्योंकि उसके पिता ने उसके बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट किया था। वो अपने बिजनेस पार्टनर जितेश से ये सवाल करता है कि अगर उसे टिया की इन्वेस्टमेंट वापस करनी हो तो उसे कितना वक्त लगेगा। जितेश उसे बताता है कि छः महीनों में उनकी कंपनी की हालत इतनी अच्छी हो जाएगी कि वो लोग टिया के इन्वेस्टमेंट को वापस कर सकते हैं। टिया को भी अलीशा की फिक्र हो रही है, इसीलिए वो अलीशा को मैसेज करती है। अलीशा उसके मैसेज का रिप्लाई कर देती है और वो उसे मिलने के लिए बुलाती है। जैन उस टेक्स्ट को देख लेता है और वो उसी जगह पर अपने इंटर्न्स के साथ पहुंच जाता है। अलीशा और टिया जब एक दूसरे से बात कर रहे थे तो जैन वहां पर आ जाता है और वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं। टिया ने करण को भी वहां पर बुलाया है, लेकिन अलीशा उससे मिलने के लिए बिल्कुल इनकार कर देती है। टिया जैसे ही थोड़ी देर के लिए बाहर जाती है, जैन उसके पास उससे बात करने के लिए आता है। अलीशा उसे वहां से चले जाने के लिए कहती है, लेकिन जैन उसे कहता है कि एक बार उसे उसकी बात सुन लेनी चाहिए। अलीशा जैसे ही उसे अनब्लॉक करती है, वो देखती है कि उसकी तरफ से उसके पास काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस हैं। जैन ने उसे एक वॉइस नोट भेजा है जिसमें वो कहता है कि वो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और इसीलिए वो टिया को छोड़कर उसके पास आना चाहता है। इसके बाद वो दोनों मिलते हैं, जहां जैन उसे कहता है कि वो टिया के पिता के पैसों को छः महीने में चुका देगा और इसके बाद वो दोनों हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी जीने लगेंगे। अलीशा को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि वो अपने कज़िन को धोखा दे रही है, लेकिन फिर भी वो इस बात के लिए हाँ कह देती है और इसके बाद वो दोनों छुप छुप कर मिलने लगते हैं।
जैन अब बहुत ज़्यादा बिजी रहने लगा था और टिया ये बात नोटिस कर रही थी। जैन और अलीशा जब एक रोज़ यॉट पे थे तो वो अपने यॉट में एक बूढ़े कपल को बिठाते हैं। वो कपल उन दोनों से सवाल करता है कि उन दोनों का क्या रिश्ता है, जिस पर जैन कहता है कि वो दोनों मंगेतर हैं। जैन और टिया के रिश्ते को तीन साल हो चुके हैं और वो दोनों इसको सेलिब्रेट करने के लिए पार्टी रखते हैं। इस पार्टी में अलीशा और करण दोनों को इनवाइट किया गया है, लेकिन करण किसी वजह से आ नहीं पाता। जेन जब पार्टी में था तो उसके फ़ोन पर बार बार अलीशा की कॉल्स आ रही थी, लेकिन जेन बार बार उसे इग्नोर करता रहता है। थोड़ी ही देर बाद जेन को ये पता चलता है कि बिजोय सेन नाम का वो इंसान जिसने उनके बिजनेस में इन्वेस्ट किया था, उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। यानी कि अगर बिजोय उनका नाम लेता है तो उनका बिजनेस पूरी तरह से बर्बाद हो सकता है, साथ ही उन्हें बहुत से पैसों की ज़रूरत भी पड़ने वाली है। जेन जैसे ही जितेश से ये बात करके बाहर आता है, वो देखता है कि अलीशा उस पार्टी में आ चुकी है। वो जेन को अकेला देखकर उससे बात करने लगती है और उसे कहती है कि वो माँ बनने वाली है। वो बार बार अब ये जिद करने लगती है कि उसे उससे अकेले में बात करनी है, लेकिन जेन उससे कहता है कि वो दोनों पार्टी के बाद बात करेंगे। जेन जब उससे बात नहीं करता तो वो बैग में से अपनी एंग्जाइटी पिल्स निकाल लेती है, जिसे जैन उसके हाथों से छुड़ाकर अपनी जेब में रख लेता है। थोड़ी देर बाद टिया और अलीशा एक दूसरे से बात करने लगते हैं और टिया अपना फ़ोन जेन के पास दे देती है। जेन के दिमाग में अब कुछ और ही चल रहा था। वो बस ये चाहता था कि वो किसी तरह से अपने बिजनेस को बचा ले। उसे बहुत से पैसों की ज़रूरत थी, इसीलिए अब उसे लगता है कि उसे टिया के साथ अच्छे संबंध बना के रखने पड़ेंगे, क्योंकि इसके अलावा उसे कहीं और से पैसे नहीं मिलने वाले। जेन जैसे ही टिया से इस बारे में बात करता है, टिया उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाती है। वो दोनों अब इस बात पर राज़ी होते हैं कि अलीबाग वाले बीच हाउस को वो लोग गिरवी रख लेंगे। टिया जब इस बारे में अपनी माँ से बात करती है तो उसकी माँ उसे कहती है कि किसी पर भी इतना भरोसा करना अच्छी बात नहीं है। लेकिन टिया जेन से इतना ज़्यादा प्यार करती है कि वो अपनी माँ की बातों को अनसुना कर देती है। दूसरी तरफ अलीशा जेन को सोनोग्राफी के लिए बुलाती है और वो उसका इंतज़ार करती रहती है, लेकिन फिर भी जेन वहाँ पर नहीं आ पाता। जेन और टिया अब दो दिन के लिए बीच हाउस पर चले जाते हैं, जहाँ वो उस बीच हाउस को गिरवी रखने की बात करते हैं। लेकिन जेन अलीशा से ये झूठ कहता है कि वो बिजनेस के काम से दो दिन के लिए पुणे जा रहा है। जब वो दोनों ड्राइव करके वापस आ रहे थे तो टिया उसे पानी लाने के लिए बाहर भेज देती है। जैसे ही वो बाहर जाता है, वो उसका फ़ोन चेक करती है और कॉन्ट्रैक्टर के नंबर पे वीडियो कॉल करने लगती है। ये नंबर अलीशा का था, लेकिन इससे पहले कि वो उसका फ़ोन उठाती, जेन वापस आ जाता है और उसकी नज़र अपने फ़ोन पर जाती है और वो समझ जाता है कि उसने उसके फ़ोन को यूज़ किया है, क्योंकि उसका फ़ोन अभी भी ऑन था। जेन अब बड़ी ही चालाकी के साथ उस नंबर का नाम कॉन्ट्रैक्टर से बदल के जितेश रख देता है। जितेश को भी अब ये कहीं ना कहीं लगने लगता है कि जेन अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को मिक्स करने लगा है। वो जेन से कहता है कि उसे टिया के साथ अपने रिश्ते सुधारने होंगे, क्योंकि अगर उसने पैसे नहीं दिए तो वो दोनों पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगे। जेन जब अपनी बिजनेस मीटिंग में था तो उसे अलीशा की तरफ से बार बार फ़ोन आने लगते हैं। वो बार बार उसका फ़ोन इग्नोर करता रहता है और थोड़ी देर बाद अलीशा उसके ऑफिस में आ जाती है। अलीशा जैसे ही ऑफिस में आती है वो उसे एक नोटिस दिखाती है। ये नोटिस उसके स्टूडियो पर लगा था जिसके ऊपर फ्रॉड लिखा गया था।
जेन ये नोटिस उससे ले लेता है और उसे जितेश को दिखाता है। असल में जिस कंपनी के नाम पे उन लोगों ने पैसे रेज किए थे, वो कंपनी उस स्टूडियो के नाम पर रजिस्टर्ड थी। इन्वेस्टर्स भी अब जेन के बिजनेस में से अपना हाथ पीछे खींच लेते हैं। वो उसे कहते हैं कि पैसे वापस करने के लिए उसके पास दो हफ्ते हैं और अगर उसने दो हफ्तों में उनके पैसे वापस नहीं किए तो वो लोग उस पर केस कर देंगे। जेन जिस तरह से अलीशा को ट्रीट करता है, उन दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता है और इस झगड़े को होते हुए जितेश देख लेता है। वो टिया के साथ अब बीच हाउस को गिरवी रखने की बात करने के लिए चला जाता है और अलीशा से किसी भी तरह का कॉन्टैक्ट तोड़ देता है। टिया की माँ को अब भी जेन के ऊपर शक है, इसीलिए वो कहती है कि वो उन सारे डॉक्यूमेंट्स को अपने लॉयर को दिखाना चाहती हैं। जेन इस बात पर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो जाता है क्योंकि उसका इरादा बीच हाउस को गिरवी रखने का नहीं बल्कि उसको बेचने का था। अब तक उसने यही सोचा था कि टिया उस पर अंधा भरोसा करती है और अगर वो उसे किसी भी तरह के डॉक्यूमेंट साइन करने के लिए देगा तो उन्हें बिना पढ़े ही वो साइन कर देगी। लेकिन उसकी माँ ने जब ऐसा कहा कि वो उन सारे डॉक्यूमेंट्स को अपने लॉयर्स को दिखाना चाहती है तो उसके इरादों पर पानी फिर जाता है। वो दोनों अब इस बात पर झगड़ा करने लगते हैं और झगड़े के बीच में टिया उससे कहती है कि कॉन्ट्रैक्टर कौन है, क्योंकि जब उसने उसका फ़ोन चेक किया तो उसके फ़ोन पर उस नंबर से बहुत सारी कॉल्स और वीडियो कॉल्स आई थी जो कि ऑड आवर्स में भी थी। जेन उसे अपना फ़ोन देने से इनकार कर देता है और इस पर टिया अपने हाथों में से रिंग खोलकर उसे फेंक देती है। अलीशा की बार बार जेन को कॉल आ रही है और जैसे ही टिया ये देखती है वो उसे कहती है कि उसे वो फ़ोन उठाना चाहिए। उसने अलीशा के नंबर को जितेश के नाम से सेव किया था, लेकिन उसकी किस्मत इतनी अच्छी थी कि थोड़ी देर बाद सच में जितेश का फ़ोन आ जाता है और वो फ़ोन को स्पीकर पे लगा देता है। टिया को अब अपनी बातों के ऊपर रिग्रेट होने लगता है और जेन इस कहानी को और पुख्ता करने के लिए अपना फ़ोन उसके हाथ में दे देता है। टिया अब अपने शक को दूर करने के लिए कॉन्ट्रैक्टर वाले उस नंबर पे कॉल लगाती है जो कि असल में एक कॉन्ट्रैक्टर का ही था। टिया इस बात के बाद काफ़ी ज़्यादा गिल्ट में आ जाती है और वो उसे बार बार माफ़ी मांगती है। वो बीच हाउस वाली बात के लिए अपनी माँ से भी झगड़ा करती है और बीच हाउस के पेपर्स पर साइन कर देती है। अलीशा एक रोज़ मार्केट में थी जहां उसकी मुलाकात अचानक करण से होती है। करण उसे कॉफ़ी पर बुलाता है और दोनों बैठकर बातें करने लगते हैं। बातों ही बातों में करण उसे बताता है कि जेन की कंपनी में कुछ फाइनेंशियल इश्यूज चल रहे हैं, जिसकी वजह से टिया अपने बीच हाउस को गिरवी रख रही है। अलीशा अब तक इसी इंप्रेशन में थी कि जेन उसके पैसे वापस कर रहा है, लेकिन जैसे ही उसे ये पता चलता है कि वो उससे और पैसे उधार ले रहा है तो उसे ये समझ आ जाता है कि वो उसे कभी नहीं छोड़ने वाला। अलीशा अब गुस्से में तमतमाते हुए सीधा जेन के पास पहुंच जाती है, जहां टिया और जेन अभी-अभी बीच हाउस से वापस आए हैं। जेन दूर से ही अलीशा को आते हुए देख लेता है, इसीलिए वो टिया को घर अकेला वापस भेज देता है और अलीशा को लेकर पार्किंग लॉट में चला जाता है। वो दोनों एक दूसरे से झगड़ा करने लगते हैं, जहां अलीशा उससे सच पूछती है, लेकिन जेन उसे कुछ भी नहीं बताता।
अलीशा गुस्से में उसे कहती है कि उसे टिया को पूरा सच बताना होगा, वरना वो खुद जाकर टिया को सब सच सच बता देगी। जेन उसे ऐसा करने के लिए बार बार इनकार करता है, लेकिन वो उसे अगले दिन तक का वक्त देती है। वो उसे कहती है कि अगर कल तक उसने उसे कुछ नहीं बताया तो वो खुद आकर उसे सारी बातें बता देगी। वो अब इतना ज़्यादा परेशान हो जाता है कि वो इस बारे में जितेश को बताता है और जितेश कहता है कि वो इस बात को हैंडल कर लेगा। इसके बाद जेन अलीशा से बात करता है और उसे यॉट पर मिलने के लिए बुलाता है। अलीशा के पिता भी उससे मिलने आने वाले हैं, लेकिन वो अपने पिता को कहती है कि वो सीधा उसके घर जा सकते हैं और उसे आने में थोड़ा सा वक्त लग जाएगा। जेन जैसे ही अलीशा से बात करने के लिए जाने लगता है, वो उससे पहले अलीशा के घर आता है और उसके पास उसके घर की चाबी भी थी। वो अपने पूरे सामान को वहाँ से पैक करता है, लेकिन जैसे ही वो वहाँ से बाहर निकलने लगता है, अलीशा के पिता उसे देख लेते हैं। जेन जैसे ही अलीशा से यॉट पर मिलता है, वो उसे कहता है कि वो उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और उसने टिया को सब सच सच बता दिया है। इतना कहकर वो ड्रिंक बनाने के लिए अंदर चला जाता है और अलीशा से कहता है कि वो म्यूज़िक प्ले कर सकती है। अलीशा अपने फ़ोन को स्पीकर से कनेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन जब वो नहीं हो पाता तो वो उसके लैपटॉप पे गाने प्ले करने लगती है। जेन अपने फ़ोन पर जितेश से चैट कर रहा था और वही चैट बॉक्स उसके लैपटॉप में भी खुला था। अलीशा जैसे ही जेन और जितेश की चैट पढ़ती है, वो ये समझ जाती है कि टिया और जेन अभी भी साथ में हैं। वो उन मैसेजेस को पढ़ती रहती है और उसे ये पता चल जाता है कि जेन उसे मारने वाला है। अलीशा अब भी जैन से बहुत प्यार करती है और वो चाहती है कि वो उस पर भरोसा करे, लेकिन उसके बाद जब वो टिया और उसकी चैट पढ़ती है तो उसे पता चलता है कि वो दोनों जल्द ही शादी करने वाले हैं। इसके बाद अलीशा सीधा किचन की तरफ जाती है। वहाँ वो देखती है कि जेन उसकी ड्रिंक में वही एंग्जाइटी पिल्स मिला रहा है जो वो आमतौर पर लिया करती थी। जेन इन पिल्स को अलीशा के घर से ही लाया था और ऐसा वो इसलिए कर रहा था ताकि वो उसके मर्डर को सुसाइड में बदल सके। वो चुपचाप आकर अपनी जगह पर बैठ जाती है और जेन उसे ड्रिंक ऑफर करता है, लेकिन वो उससे कहती है कि उसका पीने का मन नहीं है और वो वहाँ से जाना चाहती है। उसने टिया को कॉल लगाई थी और जेन जैसे ही ये देखता है वो उससे फ़ोन छीनने की कोशिश करता है। अलीशा और जेन की यॉट पर मुठभेड़ होती है जिसमें जेन पानी में गिर जाता है। अलीशा यॉट को किनारे तक लाती है और टैक्सी में बैठकर अपने घर वापस आ जाती है। वो जैसे ही घर पहुंचती है वो बहुत ही बुरी हालत में थी। बहुत देर तक उसे सुइसाइडल थॉट्स आते रहते हैं और जैसे ही वो शावर के लिए जाती है वो देखती है कि उसे ब्लीडिंग हो रही है, यानी कि उसके बच्चे की मौत हो चुकी थी। अगली सुबह अलीशा को करण की कॉल आती है जहां वो उसे बताता है कि जेन की पिछली रात ही मौत हो चुकी है। अलीशा टिया और करण के साथ पुलिस स्टेशन जाती है जहां वो जेन की लाश देखती है। जितेश ये बात जानता था कि टिया ने उन पेपर्स पे साइन कर दिए हैं, इसीलिए वो टिया के घर पर बीच हाउस के पेपर ढूंढने लगता है। वो अलीशा और जेन के बारे में सब कुछ जानता है, इसीलिए वो अलीशा को ब्लैकमेल करने लगता है। वो उसे कहता है कि उसे वो पेपर्स उसे लाकर देने होंगे या फिर वो टिया को सब बता देगा। अलीशा जितेश के लिए वो काम कर देती है और इसके बाद जेन का बिजनेस काफ़ी अच्छे से चलने लगता है। कुछ ही दिनों के बाद टिया को ये पता चलता है कि जेन ने उस बीच हाउस को गिरवी नहीं रखा था बल्कि उसे बेच दिया था। टिया जैसे ही ये बात सुनती है वो अलीशा से कहती है कि उसके पिता ने उस बीच हाउस को अलीशा के नाम पर किया था, और जब वो दो हफ्ते के लिए एलए गई थी तो वो अपने पापा की विल में चेंजेस कराने गई थी और उस बीच हाउस को उसने उसके नाम से ट्रांसफ़र करके अपने नाम पर करवा लिया था। अलीशा को ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है कि आखिर टिया के पिता ऐसा क्यों करेंगे, जिसके बाद उसे ये पता चलता है कि टिया के पिता और उसकी माँ के बीच में अफेयर था और वो टिया की सौतेली बहन थी। अलीशा को जैसे ही ये पता चलता है उसे काफ़ी धक्का लगता है। वो सीधा अपने पिता से बात करने के लिए जाती है और उनसे ये सवाल करती है कि आखिर अब तक उन्होंने उसे सच क्यों नहीं बताया, क्योंकि इतने सालों से वो बस यही सोचती आ रही थी कि उसके माँ के दुख की वजह उसके पिता हैं, जिस पर उसके पिता उससे कहते हैं कि वो अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और वो नहीं चाहते थे कि वो उसकी नज़रों में उसकी माँ की छवि को ख़राब करें। इसके बाद हमें सीधा दो साल बाद का वक्त दिखाया जाता है जहाँ पर अलीशा अपने पिता की चीज़ फार्म पे है। वो दोनों अब काफ़ी अच्छे से रहते हैं और अलीशा अपने पिता से अक्सर मिलने के लिए नासिक आती है। उन दोनों के बीच का रिश्ता अब काफ़ी ज़्यादा सुधर गया है और अलीशा चाहती है कि उसके पिता मुंबई में उसके साथ ही रहें। थोड़े ही दिनों में करण की सगाई होती है, जिसकी पार्टी में अलीशा टिया से दोबारा मिलती है। करण की मंगेतर का नाम अनिका था और अनिका उसके ऑफिस में ही काम किया करती थी। करण की बुक पब्लिश तो हो गई थी, लेकिन उसकी बुक को किसी ने पढ़ा नहीं। कुछ ही दिनों के बाद उसने अपनी मार्केटिंग वाली पुरानी जॉब ले ली, जहां उसकी मुलाकात अनिका से हुई। कहानी के आखिर में हमें दिखाया जाता है कि अनिका की दादी अचानक से अलीशा और टिया से मिलने आती है, जहां वो उनसे कहती है कि अलीशा को वो पहले से जानती हैं और उनकी पहले भी मुलाकात हो चुकी है। असल में अनिका की दादी और कोई नहीं, वो बूढ़ी औरत थी जो अपने पति के साथ उनके यॉट पर आई थी और जेन ने उनसे ये झूठ कहा था कि वो दोनों मंगेतर हैं। इसी के साथ हमारी कहानी ख़त्म हो जाती है। इस कहानी से हमें काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस मिलते हैं, जैसे कि पास्ट आपका कभी भी पीछा नहीं छोड़ता। दूसरा, गलती कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, अपनी जान लेना कोई सोल्यूशन नहीं होता। मूव ऑन करने का ऑप्शन हमेशा हमारे पास होता है। और जो मुझे सबसे कमाल का मैसेज लगा वो ये था कि अफेयर्स भले ही कितने ज़्यादा ग्लोरियस क्यों ना लगते हों, उनकी शुरुआत भले ही चमकदार हो, लेकिन अंत बहुत ज़्यादा अंधेरों में होता है। फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं कि जैन और अलीशा का प्यार बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन जैसे ही ज़िंदगी में थोड़ी सी मुश्किलें आने लगती हैं, प्यार हवा हो जाता है और ज़िंदगी हावी हो जाती है। I think real life में भी ऐसा ही कुछ होता है। जो प्यार वक्त और लाइफ के थप्पड़ सहन कर ले, बस वही सर्वाइव कर पाता है, बाकी चीज़ें तो गायब हो जाती हैं। फिल्म में अगर हम स्टार्स की परफॉर्मेंसेस की बात करें तो Deepika Padukone has done a brilliant job as usual. Ananya Pandey की परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। कुछ एक ऐसे सीन्स हैं जिनमें आपको वो काफ़ी ज़्यादा मैच्योर नजर आएंगी। Dhairya Karwa जिन्होंने करण की परफॉर्मेंस निभाई है, उनके पास करने के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन जितनी भी उनके सीन्स हैं उनको उन्होंने काफ़ी अच्छे से जस्टिफाई किया है। आखिर में हम बात करते हैं Siddhant Chaturvedi यानी कि जेन की, जो इस कहानी में सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बने रहे।
उनका कैरेक्टर एक एम्बिशियस और चार्मिंग लड़के का है जिसको उन्होंने काफ़ी अच्छे से जस्टिफाई किया है। तो अगर मैं ऐसा कहूँ कि इस कहानी में आप बोर नहीं होंगे तो शायद वो बिल्कुल सही होगा। ये फिल्म ऐसे लोगों के लिए है जो भावनात्मक चीज़ें ज़्यादा देखना चाहते हैं, लेकिन अगर आप कोई बॉलीवुड मसाला देखना चाहते हैं तो ये फिल्म आपके लिए बिल्कुल नहीं है। Thank you so very much guys, और कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा ज़रूर कि आपको ये फिल्म कैसी लगी और आप इस फिल्म को कितनी रेटिंग देना चाहते हैं। Thank you and stay tuned.